उसके हम उसकी दलीलें हम दे देंगे।
मानव जायसवाल जी, एक सवाल, एक सेकंड, एक सवाल जो दोनों बयानबाजियों को लेकर है, आप उसे जवाब तो उसका, उसे तो कम से कम एड्रेस करिए। ममता दीदी कहती हैं कि हम कांग्रेस के साथ चलने को तैयार हैं, कर्नाटक के नतीजे आते हैं सब उत्साहित हो जाते हैं। अधीर रंजन चौधरी का बयान आता है कि चूंकि कर्नाटक में कांग्रेस जीत गई इसलिए अब सबको ये याद आ रहा है कि कांग्रेस कितनी मजबूत है। इसे क्या समझें, इसके क्या मायने निकालें? और फिर आमंत्रण निमंत्रण होने के बाद भी आप मंच पर नहीं जाते हैं। मानव जी, आपकी आवाज हम तक नहीं पहुंच रही, मैं लौटूंगी आपके पास, उससे पहले अभिषेक जी के पास चली जाती हूं। अभिषेक जी, ये मुश्किल है कि नहीं है आपके लिए? आप बेशक कहिए कि मुद्दे हैं, बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन आप भी जानते हैं, nitish kumar भी कह चुके हैं वन ओ वन की फाइट होनी जरूरी है, विपक्ष का मजबूत होना बहुत जरूरी है, तो कैसे ये जो बिखरते हुए साथी हैं कैसे साथ लेकर आएंगे उन्हें?
कोई बिखर नहीं रहा है और स्वस्थ लोकतंत्र के लिए विपक्ष की आवाज बुलंद रहे ये अति आवश्यक है, वरना सत्ता में बैठे लोग निरंकुश हो ही जाते हैं, जैसे अभी हो ही गए हैं। और अब आप मुश्किलों की बात कर रही थी, हम इसे जरा भी मुश्किल नहीं मानते हैं। जब जनता की ताकत आपके साथ होती है, जनता की आवाज आपके सुर में सुर मिलाकर बोलती है, तो ये कुछ भी मुश्किल नहीं होता है। मुद्दों की बात हुई हो रही थी।
हम्म
आज देश में इतना बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी का, महंगाई का, भ्रष्टाचार का, इन मुद्दों से बड़ा कोई मुद्दा हो सकता है? आपको याद होगा कि भाजपा के बड़े-बड़े नेता कैसे कंधे पर गैस सिलेंडर लेकर घूमते थे, साइकिल चलाते थे और महंगाई को लेकर, बढ़ते पेट्रोल डीजल की कीमतों, रसोई गैस को लेकर प्रदर्शन किया करते थे। तब से लेकर अब तक में क्या स्थिति बदल चुकी है?
हम्म
दो करोड़ रोजगार का वादा प्रतिवर्ष किया था, ऊंट के मुंह में जीरे के समान स्थितियां हैं। काला धन वापस लाएंगे, नोटबंदी असफल रही, फिर एक बार दूसरी नोटबंदी ये लोग लेकर के आए हैं। तो आज एक तरफ जनता से जुड़े बुनियादी मुद्दे हैं और दूसरी तरफ इन लोगों की स्ट्रैटेजी है कैसे धर्म के नाम पर राजनीति करना, तनाव पैदा करना, द्वेष पैदा करना समाज में और उसका राजनीतिक लाभ लेना। तो ये लोग तो अपने काम में लगे हैं।
हम्म
कर्नाटक से अभी एक शुरुआत हो चुकी है कि किस तरह से बजरंग बली इनसे नाराज हैं, किस तरह से राम भगवान इनसे नाराज है कि उनके नाम का ये लोग लगातार बेजा इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप देख लीजिएगा आने वाले जो लोकसभा के चुनाव हैं उसमें बुनियादी मुद्दे ही गूंजेंगे।
हम्म नहीं, आप कह तो रहे हैं मुश्किल नहीं है। देखिए ये मुद्दे, इन पर चर्चा रोज होती है अभिषेक जी, लेकिन आज जो हम तस्वीर देख रहे हैं उन तस्वीरों पर चर्चा करना भी जरूरी है। बार बार मैं यही पूछ रही हूँ आपसे, आप बेशक कह दीजिए कि सब कुछ ठीक है, सब साथ आ जाएंगे, लेकिन छोड़ देंगे क्या आप?
नहीं तो हम
कांग्रेस क्या सीट छोड़ देगी, या आप कुछ ऐसा फॉर्मूला सेट करेंगे कि बंगाल में टीएमसी को नेतृत्व दिला देंगे, अखिलेश यादव यहां पर ज्यादा सीटों पर लड़ेंगे और कांग्रेस सीटें छोड़ देगी?
नहीं नहीं उस उस नहीं उस लिहाज से क्यों देखेंगे? नहीं नहीं मैं आपको एक स्ट्रेटजी बताता हूं। नहीं नहीं
जी
नहीं मैं आपको एक स्ट्रेटजी बताता हूं।
बताइए।
बीजेपी के पास महज उनतीस तीस सीटें ज्यादा है बहुमत के आंकड़ों से, और ऐसा नहीं होता है कि हमारी पार्टी जाकर साउथ में ही चुनाव लड़ेगी तब जाकर हम गठबंधन में आ पाएंगे या हम बंगाल में जाकर चुनाव लड़ेंगे।
हम्म
नैतिक समर्थन भी बहुत बड़ी चीज होती है। बिहार के रहने वाले लोग देश के विभिन्न प्रदेशों में रहते हैं, अन्य प्रदेशों के भी लोग यहाँ पर रहते हैं। जब वो देखते हैं कि विपक्षी एकजुटता सुनिश्चित हो रही है, जहां जो भी पार्टियां मजबूत हैं उनके लिए एक साथ प्रचार करना, प्रसार करना, अपने वोटर्स को इंटैक्ट करना, ये विपक्षी एकजुटता की बात होती है। ये नहीं होता है कि जनता दल यूनाइटेड को पूरे देश में सीटें मिल जाए तभी गठबंधन का स्वरूप तैयार होगा, या ममता बनर्जी जी को गुजरात में जाकर सीटें मिल जाए तभी गठबंधन का स्वरूप तैयार जहां भी जो भी पार्टियां मजबूत हैं, जहां भी कांग्रेस पार्टी है।
मैंने अरे उल्टा गए अभिषेक जी, मैं मैं बात ही नहीं कर रही कि ममता बनर्जी को आप गुजरात में दे दीजिए, मैं तो उन उन स्टेट्स की बात कर रही हूं जहां जहां पर क्षेत्रीय दल मजबूत हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।